हेलो गुड मॉर्निंग साथियों, welcome to MPS motivator. शिक्षा का ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पे आप अपने घर पे रहकर अच्छी शिक्षा को प्राप्त कर सकते हैं। हम लोग क्लास टेंथ का केमिस्ट्री जो फर्स्ट चैप्टर भी कंप्लीट कर लिए, सेकंड चैप्टर भी कर कंप्लीट कर लिया ऑब्जेक्टिव के साथ, और आज हम लोग तीसरा चैप्टर लेकर आए हैं। तीसरा चैप्टर का जो part one video MPS motivator channels पे उपलब्ध हो गया है, जिस पे आप धातु और अधातु का बात आप पढ़ सकते हैं। और हमने आपसे उसी वीडियो में बात किया था कि मैं एक वीडियो लाऊंगा जिसमें Electronicconfiguration का जो प्रॉब्लम होता है वह एक ही वीडियो में सॉल्व कर लिया जाएगा। तो जिसमें Electronicconfiguration में बच्चे को ज़्यादा प्रॉब्लम आता है, जैसे कंपटीशन में भी ये क्वेश्चन आता है Electronicconfiguration कैसे हम पता करेंगे कि यह धातु है, कैसे पता करेंगे कि अधातु है, और कैसे पता करेंगे कि यह उपधातु है। तो इसके लिए वैज्ञानिकों ने क्या किया, Electronicconfiguration लाया। Electroनिकविन्यास को समझने से पहले हम लोग जानेंगे कि पहले कक्षा क्या होता है और उपकक्षा क्या होता है, ठीक है, ऑर्बिट और सब ऑर्बिट क्या होता है। तो समझिएगा पहले, जैसे हम लोग जानते हैं कि कोई एटम होता है और एटम में एक न्यूक्लियस होते हैं, तो एटम में जो न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस पे क्या होता है, प्रोटॉन और क्या होता है, न्यूट्रॉन होता है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के जो बाहरी कक्षा में ए, मतलब बाहरी कक्षा में कौन मतलब चक्कर लगाते रहता है, इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता होता है। जैसे समझिएगा, ये मान लेते हैं इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है, ठीक है। जो इलेक्ट्रॉन के द्वारा चक्कर लग रहा है वह चक्कर जितना लग जाए, मीन्स क्या समझे कि जैसे यह न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस पे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, और जो चक्कर लग रहा है इलेक्ट्रॉन का उसको हम लोग कहते हैं कक्षा। क्या कहते हैं, कक्षा। याद रखिएगा कक्षा, समझिएगा। कक्षा को हम लोग इंग्लिश में कहते हैं ऑर्बिट। क्या कहते हैं, ऑर्बिट। देखिए कक्षा कैसे होगा इस पे बात करेंगे। जैसे मान लेते हैं कि यह जो जैसे न्यूक्लियस के सबसे नज़दीक है ना, न्यूक्लियस के सबसे नज़दीक ये वाला जो आप देख रहे हैं इसको हम लोग कहते हैं प्रथम कक्षा, है ना, द्वितीय कक्षा, तृतीय कक्षा, है ना, बहुत सारा कक्षा हो सकता है जिस पर इलेक्ट्रॉन मूव करता है, ठीक है। तो देखिए प्रथम कक्षा को केमिस्ट्री के भाषा में इसको कहा गया के, इसका नाम रखा गया के। क्या नाम रखा गया, के। उसका नाम रखा गया एल दूसरे को, तीसरा का एम, तीसरे को एन, और आगे बढ़ेंगे तो ओ पी, ऐसा हम लोग रख सकते हैं। तो केमिस्ट्री में कहा गया कि कोई भी एटम है, कोई भी एटम है, एटम का मतलब हमने आपको बताया A for not, tom means divisible, वैसा वस्तु जिसको हम डिविजुअल न कर सके, जिसको हम एक भाग से दूसरे भाग में चेंज न कर सके, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एटम कहते हैं। तो देखिए यहाँ एटम के जो प्रथम कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन घूम रहा है उसको हम लोग कौन सा कक्षा कहें, के कक्षा, उसके बाद एल कक्षा, उसके बाद एम कक्षा और उसके बाद एन कक्षा। लेकिन अब हमारा सवाल ये आपसे हो सकता है कि सर आप इसको ए क्यों नहीं माने, बी क्यों नहीं माने, सी क्यों नहीं माने, डी, डी भी मान सकते थे। तो देखिए डी हम लोग मान सकते हैं, लेकिन केमिस्ट्री जब स्टार्ट हुआ तो केमिस्ट्री में क्या हुआ, Electronicconfiguration जब कक्षा की बात की जा रही थी तो के एल एम एन की बात ही वैज्ञानिक किए थे, ठीक है। तो देखिए अब के एल एम एन हम कक्षा कैसे पता करेंगे कि प्रथम कक्षा में इलेक्ट्रॉन कितना घूम रहा है, फिर दूसरे एल कक्षा में इलेक्ट्रॉन कितना घूम रहा है, एम कक्षा में इलेक्ट्रॉन कितना घूम रहा है और एन कक्षा में इलेक्ट्रॉन कितना घूम रहा है। तो वैज्ञानिकों ने एक फार्मूला दिया जिसका नाम था टू एन स्क्वायर। क्या फार्मूला था? टू एन स्क्वायर, जहां पे आप एन का मान, जैसे प्रथम कक्षा के लिए एन का मान वन हो जाएगा, द्वितीय कक्षा के लिए एन का मान टू हो जाएगा और तृतीय कक्षा के लिए एन का मान क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो समझिएगा टू एन स्क्वायर है तो यदि हम एन के जगह पर वन रखते हैं तो वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, वन, और टू वन जेड क्या हो जाएगा, टू। तो देखिए जब एन का मान हमने वन लिया तो उसमें कितना इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन। फिर देखिए दूसरा में यदि टू एन स्क्वायर फार्मूला है तो टू लिखे और एन के जगह पर दूसरी कक्षा का चेक कर रहे हैं, ठीक है, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, ठीक है। फिर देखिए तीसरा, यदि हम तीसरे सेल का बात करेंगे तीसरी कक्षा का, तो थ्री का square nine, two into nine क्या हो जाएगा, एटीन, क्या हो जाएगा, एटीन। फिर देखिए फोर कक्षा की अगर बात हम करें तो टू इंटू फोर का स्क्वायर, ठीक है, टू फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्सटीन में टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्या हो जाएगा, थर्टी टू। मतलब समझे क्या कि यदि कोई एटम होगा उसका प्रथम कक्षा जो होगा उसका नाम क्या रखेंगे, के, दूसरे कक्षा को एल, तीसरी कक्षा को एम और चौथी कक्षा को एन, ठीक है। तो अब पता करेंगे कि सर जो के कक्षा है उसमें कितना इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, तो वैज्ञानिकों ने एक फार्मूला दिया जिस फार्मूला का क्या नाम था, टू एन स्क्वायर, ठीक है। एन का वैल्यू यहाँ पे हमने वन रखा प्रथम कक्षा के लिए, तो वन का स्क्वायर क्या हो गया, वन, और टू में वन से मल्टीप्लाई किए टू। फिर दूसरे कक्षा का बात किए तो उसमें आठ इलेक्ट्रॉन था, तीसरी कक्षा में बात किए तो उसमें अठारह इलेक्ट्रॉन था, चौथी कक्षा का बात किए तो उसमें कितना इलेक्ट्रॉन था, बत्तीस इलेक्ट्रॉन था, ठीक है। तो अब यहाँ तक तो ये बात सीमित हो गया कि अगर कक्षा के अनुसार पूछा जाए कि के कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन, तो दो, एल कक्षा में आठ, एम कक्षा में अठारह और एन कक्षा में बत्तीस, ठीक है। तो इसके ओ भी हो सकता है, पी भी हो सकता है, उसके लिए आप एन का वैल्यू पुट करते चले जाएंगे, ठीक है। अब चलिए कक्षा की बात हो गई, कक्षा समझ में आ गया हो तो यदि आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, और यह इंपॉर्टेंट है आप सबों के लिए, अपने फ्रेंड के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में शेयर करें। फिर देखिए अब हम लोग कक्षा पे बात कर लिए, अब हम लोग आते हैं उपकक्षा, जिसको आप कहते हैं सब ऑर्बिट। क्या कहते हैं, सब ऑर्बिट। आइए उपकक्षा पे बात करें। उपकक्षा, उपकक्षा को हम लोग कहते हैं सब ऑर्बिट। क्या कहते हैं, सब ऑर्बिट। सब ऑर्बिट में नाम आया एस पी डी एफ। जैसे आप कोई भी Electronicconfiguration बनाते हैं तो one S two, two S two, two P six, three S two ऐसा आप बनाते हैं। लेकिन उपकक्षा क्या कहा, उपकक्षा आपको कहता है कि इसमें होगा एस पी डी और एफ। कक्षा में के एल एम एन, उपकक्षा में एस पी डी एफ, ठीक है। एस में कहा कि इलेक्ट्रॉन होगा दो, कितना होगा दो।
और कहता है कि जैसे P में जाएंगे, D में जाएंगे, F में जाएंगे तो उसमें चार चार ऐड करना है, ठीक है। तो दो में चार ऐड करिएगा तो क्या हो जाएगा सिक्स, सिक्स में फोर ऐड करिएगा तो टेन, एफ में फोर ऐड करिएगा तो फोर्टीन। समझिएगा के एल एम एन में दो आठ अठारह बत्तीस, ठीक है, उसका सेल, उसका कक्षा का बात किया गया। अब इसमें क्या है कि ये इसका उपकक्षा है, सब ऑर्बिट है, तो सब ऑर्बिट में इसका, इसका कितने पास दो, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन दो, पी के पास छः, डी के पास दस, एफ के पास चौदह। तो आप बताइए कक्षा निकालने का सूत्र टू एन स्क्वायर, उससे आप निकाल लीजिएगा। और उपकक्षा में याद रखिएगा इसके पास दो और चार चार ऐड करते चले जाइएगा, ठीक है। तो उपकक्षा कितने होती है चार, नाम बोलिए एस पी डी एफ, कक्षा चार के एल एम एन, तो उसमें के में कितने इलेक्ट्रॉन दो, एम में आठ, एन में एम में अठारह, एन में बत्तीस, एस में कितने इलेक्ट्रॉन दो, पी में छः, डी में दस और एफ में चौदह। तो देखिए अब थोड़ा हम आपको एडवांस लेवल बताते हैं, जिसमें इतना तक तो Electronic Configuration हो गया, Electronic Configuration के लिए इतना जरूरी था जो आपको बता दिए हम। लेकिन अब इस जो है, इस जो सब ऑर्बिट है, इसका कोई शेप हो सकता है। सर अगर एस ऑर्बिटल है, जो एस कक्षा है, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, तो इसके लिए तो कोई शेप हो सकता है। तो देखिए शेप एस का क्या पाया गया कि एस का ना शेप गोल आकार का था। कैसा आकार था? जब वैज्ञानिकों ने एस को देखा, एस को परखा, तो एस का आकार कैसा था? गोलीय था। एस का आकार गोलीय था। पी का आकार देखिए, पी का आकार ना कैसा था बता रहे हैं, पी का आकार डमरू की तरह था। कैसा था? डमरू की तरह, मतलब क्या, उसको हम कहते हैं डम्बेल। तो ऐसे एक था और एक ऐसे था, ठीक है। इसको हम लोग डम्बल जैसे डमरू की तरह ये बना हुआ है, तो इसलिए इसको क्या, पी का आकार कैसा, दो गो डबल डम्बल, इसको डबल डम्बल कहते हैं, है ना। और इसका, इसका आकार कैसा हो जाएगा, गोलीय, ठीक है। डी में क्या हुआ कि डी में दो गो डमरू बन गया, मतलब समझिए एक ऐसा बना, ऐसा तो आप देख ही रहे हैं, फिर एक ऐसा इसी में आया, ठीक है, एक ऐसा इसी में आ गया। तो देखिए इसमें इधर दो इधर दो, तो कितना, तो इसमें कितने डमरू, चार, तो इसको फोर डम्बल इसमें हो गया। फिर देखिए डी का बन, बन गया, एस का बोलिए, एस का आकार गोलीय, पी का आकार डम्बल, इसका डबल डम्बल। और देखिए अब एफ का जो आकार था, एफ का आकार में कुछ कॉन्सेप्ट्स आई, जैसे ये हमारा शेप हुआ, एक ऐसा हम बना रहे हैं, तो देखिए इसमें क्या हुआ, ऊपर में ना तीन गो डमरू ऐसा टाइप का आ गया, ये दो और एक ऐसा तीन आ गया, तीन आ गया, और नीचे कितना आ गया, दो। तो समझिएगा आप जब एडवांस आप टेंथ में हैं, टेंथ में इसको आकार पढ़ना नहीं है, इलेवेंथ में ट्वेल्थ में इसके आकार को जानना है कि कैसा इसका आकार कैसा होता है, पी का आकार कैसा होता है, डी का आकार कैसा होता है, एफ का आकार कैसा होता है। तो मैंने आपको बताया कि इसका आकार गोलीय, इसका डम्बल, इसका डबल डम्बल, और इसमें देखिए डबल डम्बल है, डबल डम्बल है वन टू थ्री फोर, लेकिन एक डम्बल ऐसा है जो फुलफिल नहीं हुआ, जो मतलब पूरा नहीं भरा, पूरा डम्बल नहीं बना सका। तो याद रखिएगा कि सर एस के पास कितने इलेक्ट्रॉन, दो, पी के पास छः, डी के पास दस और एफ के पास चौदह। तो यहाँ तक तो हो गया। अब उपकक्षा भी आप समझ लिए होंगे। अब हम आते हैं एक लास्ट कॉन्सेप्ट है अफबाउ प्रिंसिपल, ठीक है। अफबाउ प्रिंसिपल एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने वैज्ञानिक मतलब वह एक बताएं कि Electronicconfiguration बनाना कैसे आसान हो जाएगा, तो उसमें हम बात करेंगे अफबाउ, अफबाउ प्रिंसिपल। जैसे इनका एक सिद्धांत था कि पहले इलेक्ट्रॉन किसमें जाएगा, ठीक है। कक्षा पे बात हो गया, उपकक्षा पे बात हो गया, तो सारे लोगों ने पूछा कि जब आप कक्षा उपकक्षा बता दिए तो अब कैसे पता करेंगे कि एस जल्दी इलेक्ट्रॉन लेगा कि पी जल्दी इलेक्ट्रॉन लेगा कि डी लेगा या एफ लेगा, है ना, और कौन सा कक्षा लेगा। तो उसी पे इन्होंने बताया कि पहले इन्होंने एक मतलब सिस्टम तैयार किया। जैसे ऐसे मान लेते हैं one S, two S, two P, three S, three P, three D, four S, four P, four D, four F, five S, five P, five D and five F, ठीक है। चलिए इतना तो इन, इनका सिस्टम था, ठीक है, ये हमारा सिस्टम नहीं है, ये इनका सिस्टम था। किसका? अफबाउ साहब का। इन्होंने Electronicconfiguration में क्या बताया कि यदि वन एस होगा, ऐसा सिस्टम आपको याद रखना है, अगर Electronicconfiguration बनाना होगा तो इसका सिस्टम आप याद रखिएगा कि वन एस, जो वन एस होगा उसका पहला, सबसे पहले इलेक्ट्रॉन किस में जाएगा? वन एस में जाएगा, ठीक है। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन किस में जाएगा? वन एस में जाएगा, याद रखिएगा। उसके बाद इलेक्ट्रॉन किस में जाएगा? टू एस में, उसके बाद टू पी में, उसके बाद थ्री एस में, उसके बाद थ्री पी में, उसके बाद फोर एस में, उसके बाद थ्री डी में, फोर पी में, फाइव एस में। अब कहिएगा सर अब फाइव एस हो गया तो उसके बाद भी इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पे सिक्स भी आप लगा सकते हैं, सेवन भी लगा सकते हैं, एट भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल क्या समझेंगे कि ये आपको रफ में ऐसा स्ट्रक्चर आना चाहिए, याद होना चाहिए कैसे बनाएंगे। तो देखिए वन एस है, टू एस है, टू पी है, थ्री एस है, थ्री है, three P, three D, four S, four P, four D, four F, five S, five P, five D, five F. और सबसे पहले इलेक्ट्रॉन किस में जाएगा? वन एस में, उसके बाद टू एस में, उसके बाद टू पी में, उसके बाद थ्री एस में, उसके बाद थ्री पी में, उसके बाद फोर एस, उसके बाद थ्री डी, उसके बाद फोर पी, उसके बाद फाइव एस। यदि यहाँ सिक्स एस होता, यदि यहाँ सिक्स एस होता तो ये पहले उसके बाद कहाँ क्रॉस करता? फोर डी में करता, उसके बाद फाइव पी में, उसके बाद सिक्स, सिक्स एक्स में कर जाता, तो फिर यहाँ पे सिक्स पी लिखते, सिक्स डी लिखते, सिक्स एफ लिख लेते, है ना। तो ऐसे ऐसे इलेक्ट्रॉन बढ़ने लगता है, ठीक है। और हम आपको बताए थे पिछले वीडियो में कि पूरे तत्व कितने हैं, 118 तत्व हैं, और 118 तत्व का भी आप Electronicconfiguration निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको रफ में ये याद होना चाहिए, ठीक है। और ह-, अगले वीडियो में हम लोग क्या देखेंगे कि इसका कुछ एग्जाम्पल लेंगे, ठीक है। और एग्जाम्पल के द्वारा हम आपको ये पहले आपको याद करना होगा कि अगर याद ना होगा तो ये बनेगा नहीं, तो याद रखिएगा इस वाला पहले एक बार देख लीजिएगा, फिर उसके बाद के एल एम एन वाला देख लीजिएगा, कुछ मैंने बताया है कि कैसा स्ट्रक्चर होता है उसको याद कर लीजिएगा, और इसको थोड़ा सा एक दो बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा। फिर हम लोग अगले वीडियो में कुछ कम से कम 15 एग्जाम्पल लेंगे और 15 एग्जाम्पल का Electronicconfiguration आपको सिखाएंगे, और 100 टू 1% याद रखिएगा कि वह Electronicconfiguration आप कभी भी नहीं भूलिएगा, ठीक है। तो लेकिन ये इसको, इस कॉन्सेप्ट को आपको याद रखना होगा, ठीक है।
फिर हम लोग अगले वीडियो में फिर इसी Electronicconfiguration के साथ मिलते हैं। इसके लिए यदि आप मेरे इस वीडियो पे नए हो तो इस वीडियो को फिर से लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं। इसके लिए धन्यवाद।